Hello 10th class, स्वागत आपका chapter number 6 triangle की exercise 6.1 का solution आज हम लोग करेंगे लेकिन पहले उससे पहले समझ लेते हैं concept हम कौन साइस में use करेंगे तो इसमें जो mainly concept हैं वो हैं congrency और similarity का concept Congrenancy क्या होते है? Congrenancy ये कहते हैं कि दो geometrical figures का congruent होगे जब उनका shape और size same होगा और similarity क्या कहते है? Similarity कहते है कि shape geometrical figures का same होना चाहिए size different हो सकता है क्या खा? सब उस हम एक example लेते हैं दो squares आप consider करिए उनका side length दोनों की same है shape तो दोनों का same है, squares हैं बहुत और side length का वो भी same है तो ऐसे squares को हम क्या कहेंगे? congruent कहेंगे, ये दोनों क्या होगे? different है इसकी, बट shape के है same है तो ये पहले वाले दो congruent triangle का क्या हो जाएगा? similar हो जाएगा, because it has same shape shape के वो same होते है, similarity में size इसका different हो सकता है ठीक है, hope आपको समझ आगे होगा एक और example लेते हैं तो जैसे मेरे पास यहाँ पर तो इसको और बैतर तरीके समझते हैं ये मैंने दो bottles ले रखे हैं आप देखें इनको ध्यान से इनमें आप देखो कि इनका shape और size दोनों का क्या है? same है दोनों के shape भी same है और size भी same है, तो हम कहेंगे दोनों के दोनों bottles के हैं, एक दूसरे के congruent है, समझ जाएंगे congruency में क्या होगा? मैं repeat कर रहा हूँ shape और size दोनों का क्या होगा? same होगा, ठीक है? अब मैंने दो different bottles ले रखें, आप देखो इन दो bottles को, इसमें आप notice करें, दोनों का shape same है इसको ignore करता है, थोड़ा से यहाँ पर यह अंदर की तरफ थोड़ा सा धसा होगा है यह चीज हम ignore करते हैं तो लगबग लगए इनका shape जो है, same है but size different है यह बड़ी bottle है, यह छोटी bottle है हम कहेंगे कि दोनों bottle से एक दूसरे क्या है? similar है, congruent नहीं है क्या है? similar है, ठीक है? तो आई हूप आपको समझ आगया होगा कि congrency और similarity कैसे work करती है तो बढ़ते हैं फिर हमारी exercise 6.1 पर discuss करते हैं इसको, ठीक है? इससे पहले एक और चीज़ नौट कर लेना इसी जो है न, वो stronger property है than similarity, stronger property का मतलब यह होगा, congrency जहाँ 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 चलेगी similarity भी आएगी मेंस अगर दो geometrical figure congruent है तो वो similar भी हो बट अगर दो geometrical figure similar है तो जुरूर नहीं कि वो congruent हो तो आपको समझना है कि congrency stronger property बढ़ते हम लोग exercise 6.1 पर पहला question देख लीज़े क्या बुलाओ था? इसमें fill in the blanks है पहला है all circles are कोई भी circle आप draw करते हैं यह देखें, मैं यहाँ पे दो circle draw करता हूँ एक यह है और एक छोटा सा circle draw करते हैं जिसके radius बहुत छोटी होगी तो यह दोनों के दोनों क्या है? same है, but size different है तो क्या हो गया? similar हो गया तो आपने वहाँ पे दो option में दे रिखे थे congruent या similar तो आपको लिखना है similar all squares are similar क्योंकि size जो है side length का different हो सकता है but shape सब की same है तो यह क्या होगे? similar होगे all triangles are similar कौन से triangle similar होगे? equilateral क्योंकि सब का shape जो है same होगा but क्योंकि side length different हो सकती है तो हम क्या कहेंगे? कि all triangles कौन से triangles? equilateral ठीक है? fourth part पर बढ़िए two polygons of same number of sides are similar their corresponding angles are equal यह हमेशा होना चाहिए अगर similarity है तो corresponding angles जो है वो equal होते है next जो exercise हम लोग करेंगे 6.2 उससे पहले मैं आपको exams of similarity बताऊंगा वहाँ पे discuss करेंगे their corresponding sides are क्या होना चाहिए? उनका ratio जो है same होना चाहिए मैंने क्या आगार similarity में equal होना जरूरी नहीं है क्या होना चाहिए? उनका shape same होना चाहिए तो इसका महला वो proportionality होनी चाहिए उनमें shape में तो यहाँ पे आपको क्या लिखना है? their corresponding sides are proportion question number 2 देखिए give two different examples of pair similar figures हमें क्या करना है? जो similar figures है उनका example देने है तो पहले वाले में तो आप यह ही कर दीजिए जो मैंने यहाँ पे circle बना रखे हैं circle क्या होते है? एक दूसरे के similar होते है squares क्या होते है? similar होते है इसके अलावा अगर आप triangle draw करेंगे तो वो भी क्या होते है? equilateral triangle sorry equilateral triangle अगर आप draw करेंगे तो वो भी क्या होते है? similar होते है यह समझना है next क्या बुलावा था? non-similar figures तो non-similar figures कौन से होंगे? square के साथ आप combination कर दीजिए triangle का triangle and squares या फिर circle and squares यह क्या है? non-similar figures है इस तरीके से इसका आप लिख सकते हैं question number 3 देखे state whether the following quadrilatals are similar or not तो पहला जो quadrilatals आपको दे रखा है यह parallelogram है अगर आप question number 3 में देखेंगे it is in parallelogram और दूसरा वाला जो है square है तो क्या यह similar होंगे? आप सीधी सीधी आणसर दोगे no it is not possible क्यों? क्योंकि इनका जो shape है इसका जो shape है वो क्या है? different है shape same होना चाहिए था similarity में याद रखना similarity क्या demand करती है shape को same होना चाहिए तो यह थे हमारे पास 6.1 के question जिनका solution में ने कर दिया है अब हम next lecture में आएंगे exercise 6.2 के solution के साथ okay क्योंकि आएंगे क्योंकि आएंगे